Hello students, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ gehu ki kheti। इस चैप्टर में, इस वीडियो में आपको यूपी कैटेट, सी एस ए, आई सी आर से संबंधित, गेहूँ से संबंधित सारे प्रश्न मिल जाएंगे इस वीडियो में। तो चलो शुरू करते हैं gehu ki kheti। वानस्पतिक नाम है ट्रिटिकम एस्टिवम, कुल है पोएसी और इसका पुराना नाम है ग्रेमिनी। और गेहूं में गुण गुणसूत्रों की संख्या बयालीस होती है। अब हम देखते हैं खेत की तैयारी। तीन से चार जुताइयाँ हैरो या कल्टीवेटर से करके पाटा लगाकर खेत को समतल, भुरभुरा, खरपतवार रहित तैयार कर लेना चाहिए। दीमक व गुजिया कीटों के नियंत्रण के लिए लिंडेन डस्ट 25 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से अंतिम बुआई के समय भूमि में मिला देना चाहिए। गेहूं की उन्नत प्रजातियां देखते हैं। लंबी प्रजातियां देखेंगे, फिर बौनी प्रजातियां। तो लंबी प्रजातियां हैं के पैंसठ, के अड़सठ, के बहत्तर और के तीन सौ छः। अब देखते हैं बौनी जातियाँ। समय से बुआई के लिए नवंबर माह में पी बी डब्ल्यू पाँच सौ दो, पाँच सौ पचास, तीन सौ तैंतालीस, डी बी डब्ल्यू सत्रह, यू पी तेईस अड़तीस, यू पी तेईस बयासी, एच डी छब्बीस सत्तासी, सत्ताईस तैंतीस और डब्ल्यू एच पाँच सौ बयालीस। अब देखते हैं विलंब से बुआई दिसंबर माह में। इसकी उन्नतशील प्रजातियां हैं डब्ल्यू एच सात सौ ग्यारह, दस सौ इक्कीस, पी बी डब्ल्यू तीन सौ तिहत्तर, पाँच सौ दो, पाँच सौ नब्बे, राज ती-, तीस सतहत्तर, सैंतीस पैंसठ, पूसा गोल्ड, यू पी तेईस अड़तीस, चौबीस पच्चीस, पच्चीस पैंसठ, मालवी दो सौ चौंतीस, के इक्यानवे बासठ, गंगोत्री, उन्नत हलना। अब दे-, देखते हैं असिंचित दशाओं के लिए, जहाँ पर बहुत ही कम खेतों में पानी दिया जाता है या फिर जहाँ पर पानी की कमी होती है उस क्षेत्र के लिए प्रजातियाँ देखेंगे। सी तीन सौ छः सुजाता, पी बी डब्ल्यू एक सौ पचहत्तर, के अठहत्तर, पी बी डब्ल्यू दो सौ तैंतीस, के चौरानवे पैंसठ, गोमती, के नवासी बासठ, इंदिरा। नोट्स, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। पी बी डब्ल्यू तीन सौ तैंतालीस, तीन सौ तिहत्तर, पाँच सौ दो, पाँच सौ पचास, डब्ल्यू एच सात सौ ग्यारह, यू पी तेईस अड़तीस, राज सैंतीस पैंसठ, डब्ल्यू एच पाँच सौ बयालीस, एच डी सत्ताईस तैंतीस प्रचलित उन्नत प्रजातियां हैं जो ज़्यादातर बोर्ड पेपर और यूपी कैटेट इन सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं।
खाद और उर्वरक। बौनी जातियों के लिए 120, 60, 40 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर एनपीके देसी व असिंचित दशाओं के लिए उर्वरकों की आधी मात्रा प्रयोग करें। आधी नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास की पूर्ण मात्रा बोते समय लगाएँ। शेष एक बटा दो नाइट्रोजन प्रथम सिंचाई पर टॉप ड्रेसिंग करें। अब देखते हैं बोने का समय। गेहूँ के बोने का समय क्या क्या है। अंकुरण के लिए 20 से 22 डिग्री सेल्सियस तापमान सर्वोत्तम रहता है। 7 नवंबर से 25 नवंबर तक उपयुक्त समय 135 से 145 दिन में तैयार होने वाली प्रजातियाँ की बुआई नवंबर माह में पूर्ण करें तथा पछेती जातियों की बुआई दिसंबर माह में कर सकते हैं। हलना प्रजाति जनवरी के प्रथम सप्ताह तक बोई जा सकती है। बीज की मात्रा, बौनी जाति का बीज 100 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर समय से बुआई होने पर विलंब होने पर 125 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर और देसी लंबी बढ़ने वाली प्रजातियों का बीज 75 से 80 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर बोने बोने से पूर्व बाविस्टिन या वीटावैक्स रसायन से 25 ग्राम प्रति किलोग्राम बीज की दर से शोधित करें और डिबलर द्वारा बोने पर 25 से 30 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर बीज लगता है। अब देखते हैं अंतरण एवं गहराई। बीज को कितनी दूरी पर रखना चाहिए और बीज की गहराई क्या होनी चाहिए कि वो अच्छी तरह से अंकुरित हो सके। देखते हैं बौनी जातियों की पत्तियों की दूरी 20 से 22 सेंटीमीटर और गहराई 4 से 5 सेंटीमीटर। देसी लंबी जाति 7 से 8 सेंटीमीटर गहरी बोते हैं और पंक्तियों की दूरी 22.5 सेंटीमीटर रखते हैं। देखते हैं सिंचाई। बौनी जातियों में 20 से 25 दिन के अंतराल पर 4 से 6 सिंचाइयाँ करते हैं। क्राउन जड़ अवस्था पर 20 से 25 दिन बाद, दीर्घ संधि अवस्था पर बोने के 60 से पैंसठ दिन बाद, दुग्धावस्था पर बोने के 100 से 105 दिन बाद सिंचाई अवश्य करनी चाहिए। गेहूँ में तीन सिंचाइयाँ करते हैं। अब देखते हैं खरपतवार नियंत्रण। खरपतवारों को खुरपी या हैंड हो की सहायता से एक से दो बार निराई गुड़ाई करके नियंत्रित किया जा सकता है। चौड़ी पत्ती वाले खरपतवारों के नियंत्रण के लिए two four D sodium salt 625 gram मात्रा 600 लीटर पानी में घोलकर बुआई के 30 से 40 दिन बाद छिड़काव करते हैं। गेहूँ का मामा तथा जंगली जई के नियंत्रण के लिए आइसोप्रोट्यूरान पचहत्तर प्रतिशत एक किलोग्राम प्रति हेक्टेयर बोने के 30 से 35 दिन बाद प्रयोग करते हैं। रोग व कीट नियंत्रण।
बीज लिप्त बीमारियों जैसे पहाड़ी बंट, करनाल बंट, अनावृत कंडुआ को नियंत्रित करने के लिए बाविस्टिन या वीटावैक्स 2.5 ग्राम प्रति किलोग्राम बीज की दर से शोधित करते हैं। दीमक व गुजिया के नियंत्रण के लिए लिंडेन डस्ट 1.31 प्रतिशत 25 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर प्रयोग करते हैं। चूहों के नियंत्रण के लिए जिंक फास्फाइड या बेरियम कार्बोनेट से बनी जहरीली गोलियों का प्रयोग करते हैं। अब देख लेते हैं गेहूँ की उपज। बौनी जातियाँ 40 से 45, 40 से 50 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर तक बौनी जातियाँ उपज दे देती हैं और देसी लंबी जातियाँ 25 से 30 किलोग्राम, 25 से 30 क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक उपज दे सकती हैं। तो स्टूडेंट्स, यदि आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने एग्रीकल्चर दोस्तों के पास जो एग्रीकल्चर साइड से पढ़ रहे हों उनके पास ये वीडियो शेयर करिए ताकि वे भी इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकें और कमेंट करके बताइए कि आपको किस तरह के वीडियो चाहिए और किस सब्जेक्ट के चाहिए, मैं आपको बना के दूंगा। धन्यवाद।